नमस्कार स्पेशल रिपोर्ट मा आपनों स्वागत्षे हुँ छूर रिंकल। युक्रेन ने लेन रश्याने अमेरिका वच्चेनों तणाव हवे वत्तों जै रहोचे। जना कारणे दुनियाना लोकुनी चिन्ता मा पण वधारू थायोँछे। अमेरिका है पहला ज स्पष्ट करी दिधुछे के रशिया 14 फेबरुआरी युक्रेन पर हुमलो करी देशे। अने आ जंगने रोकवा माटे नी एकज आशाहती अमेरिका अने रश्यान राष्ट पती वच्चेनी वाच्चेत। वरंदु बाइडन अने पुतीन वच्चेत हैली अंदाजे एक कल्लाक नी वाच्चीत पच्ची पन कोई निराकरण न निकरता हावे गम्मे त्यारे युक्रेन पर हुमलो करी ने रशिया महा युदनु आलान करी शके छे। जनेलाईने अमेरिकाय पन पोताना नागरीकोंने युक्रेन छोडी देवा माटे सला आपी देती छे। तेरे आजे स्पेशल रिबोर्ट माँ जो ये विश्वय युदनु काउंटडाउं। महा संग्रामना शरू थाया भनकारा। रश्या युक्रेन वच्चे नो वध्यो तनाव। अमेरिकी नागरीकोंने युक्रेन छोडवा सला हाथ। रश्या गमेत्यारे करी शके छे हुमलो। रश्या आने युक्रेन वच्चे वध्यो तनाव। बद्थी बद्तर थे रहो छे। जेना कारणे रश्या आने अमेरिका वच्चे नो तनाव। चरम सीमाय पहुँची गयो छे। स्तिती एटले सुधी बगडी गई छे। कि अमेरिका आये पोताना नागरिकोने युक्रेन छोड़ी देवा माटे सलह आपी दिधी छे। झाले साथ जे लुआ माटे लगडी जे लुक्रेज लगडी टेजाए लगडी लगडी टेए लगडी देवा लगडी। I didn't have to tell him that. I've spoken about that. He knows that. And, you know, it's a little bit... Look, that's what what I've asked is, American citizens should leave. Should leave now. पोटाना नागरी कोनू जोखम लागता अमेरिकाई युकरिन पासे ना नाटो देशो बाँ सैनिको ना धाड़े धाड़ा उतारिध्धा छे पॉलेंड मां अमेरिकाई ना बेहजार सैनिको तैनाच छे त्यारे अमेरिकी राष्ट्रपती जो बाईड़ने वधु 3,000 अमेरिकी सैनिको ने पॉलेंड मोकली दिधा छे अमेरिकी मिडियाना एहवाल मुजब रशियाना युकरिन पर हुमलो करवाना संकटने लईने अमेरिकाई चिंतिच छे त्यारे रशिया पर दबाण भु करवा माटेज जो बाईड़ने पोताना वधु सैनिक युकरिननी मदद माटे मोकली दिधा छे जिस तरह से राजने गतीद्या और प्रयास चलने जिसमें फ्रांस और जर्मनी भी शामिल है उसे लगता है कि शायद इसमें कुछ बात बने लेकिन हालिया बियानों से रूस अपनी मांग पर द्रड़ लग रहा है और जो इस हिती लग रही है उसमें नहीं लगता कि इसका सीधा समाधान जल्दी निकलेगा आगे के समय में युद्ध होगा या नहीं होगा या जंग को टाला जा सकता नहीं ये पूरी तरह कहना मुश्किल है लेकिन मेरी समझ से नाटो को युक्रेन को अपने में शामिल ना करने की बात मान लेनी चाहिए और इससे युद्ध का जो खत्रा है वो पूरी तरह टल ज डिपलोई अंदाजे 1000 सैनिक रोमानिया पहुंची गया छे रोमानिया ना कॉंस्टांटा ब्लैक सी बंदर पर अमेरिका जत्थाबंध संख्या मां युद्धना साधनों तयार करी रहू छे तो साथे अमेरिकानी अधार मी एरबोट मुख्यालै थी 300 सैनिक जर्मानी पहु मौजूदा समय में अमेरिका की काफी सेनाएं पहले ही यूरोप में डिपलोईट हैं इतना ही नहीं नाटो समू के जो बाकी देश हैं उनकी सेनाएं भी इस्टन यूरोप के कई देशों में स्टेशन हैं ऐसी हालत में अगर रूस का यूकरेन पर आकरवन हुआ तो इसका प्रतिकार करना संभव है मौजूदा समय में भी शुरू में एक लंबी संख्या डिप्लाइमेंट करने के इरादे को जाहिर करने के बाद अमेरिका ने सिर्फ 8000 सेनिक उस इलाके में भेजे हैं और साथ ही साथ एक कोशिश की जा रही है कि सीधा यूद्ध न चिड़े अमेरिकी नागरीकों ने यूकरेन छोड़वा सलाह अमेरिकी राष्ट्रपती जो बाइडन ना सुरक्षा सलाहकार जैक सुलेव ने यूकरेन मा रहता अमेरिकी नागरीकों ने तातकालिक यूकरेन छोड़ी देवा माते सलाह आपी छे जैक सुलेवन ना मते पुतीन गम्य त्यारे युक्रेन पर हुमलो करवानों आदेश आपी शक्ये छे रश्या गम्य त्यारे करी शक्ये छे जंगनू एलान मात्र अमेरिका एज नहीं परन्तु ब्रिटने पन पोताना नागरी कोने युक्रेन छोड़ी देवा माते चला आपी दिदी छे ब्रिटनना मते युक्रेन सरहत पर जे रिते रश्या पोतानी सेन्य शक्ती वधारी रहु छे तैना पर्थी स्पस्ट थाई छे कि रश्या गमेते समये युक्रेन पर हुमलो करी चके छे अमेरिका ब्रिटन उपरांत जापान अने नेधरलेंड सरकारे पन पोताना नागरी कोने युक्रेन थी बाहर निकली जवानों आदेश कर्यों छे फर बीत्ते दिन के साथ युक्रेन में जो इसे दिन ज़र आ रही है उससे लग रहा है कि युद्ध कभी भी हो सकता है हाला कि रूस ने लगातार कहा है कि युक्रेन पर हमला करने का उसका कोई इरादा नहीं है लेकिन जब तक उसकी मागे नहीं मान जाएंगी तब तक आक्रमण का ख़दरा बना रहेगा क्योंकि युद्ध एकायक शुरू होता है और इसलिए अमेरिका और बिटेल के साथ साथ दुनिया के बाकी देश भी अपने डिप्लोमाइटिक मिशन्स और बाकी अपने नागरिकों को युकरेन छोड़ कर जाने की बात कर रहे हैं क्योंकि वह उनकी सुरक्षा से चिनते थे जंग मान नहीं जोड़ाया अमेरिका युकरेन पर रश्या ना हुमलानी शक्यताने लईने अमेरिका ए युकरेन मा पोताना दूतावास ने खाली करवानों नरणाय करेो छे तो बिजी तरफ अमेरिका ए वाद स्पस्ट करी चुक्यू छे के जो रश्या अने युकरेन वच्चे जंग थाई छे तो ते आ जंग नो भाग नहीं होए तो रश्या पासेना देशों मा अमेरिकी सैनिको निहाजरी मात्र नाटो देशों नी सेनाय ट्रेनिंग अपावी छे अने युद्धनी स्थिति मा दुश्मन देश ने वड़तो जवाब आपवा माटे नी तैयारी करावानू छे चाहिए है कि जिस तरीके से रश्या ने युकरेण को تीन तरीकों से घेर दखा है और यदि रश्या युकरेण पर कोई हमला करता है तो ऐसी स्थिति में जो ये युकरेण के साथ सीमा साजा करने वाले जो चैर ने नाटो बेस हैं इनके ऊपर भी खत्रा आ सकता है और इस आधार पर अमरीका और नेटो अलाइज ने इन देशों में अपना जो force का deployment है वो बढ़ाना शुरू कर दिया है और इन चारो देशों के ऊपर यदि कोई खत्रा Ukrainian invasion यदि रशिया के द्वारा किया जाता है तो उसमें अगर कोई ऐसा खत्रा आता है तो निसंदे अमेर रशिया एटले पन गुस्सा माँ छे के अमेरिका उपरांत ब्रिटन अने जर्मानी पन यूक्रेन ने सैन्य जत्तो आपी रहू छे तो साथेज काला सागर अने भुमध्य सागर नाटो सेना अने रशिया नी सेना माटे जंग नू अखाडो बंतो जही रहो छे एकलेज काला सागर अने भुमध्य सागर माँ पूती ने पूता ना सवथी ताकात वर युद्ध जहाज उतारी दिथा छे समुद्रमा मार्शव उस्तिनोव नो पहरो रशिया ना सवथी ताकात वर गणाता मार्शल उस्तिनोव नी काना सागर मा हाजरी थी युक्रेन पहला थीज भहे बीच छे अमेरिकानोपन कहवो छे के रशिया एक युद्ध माटे नी रणनीती ने अनुरूप पोताना युद्ध जहाजों ने भुमध्य सागर मा उतारी रहू छे रशियाना शक्तिशाल युद्ध जहाजों घातक हतियारों थी लेस थाई रहा छे तेज अमेरिकानी सवथी मोटी चिन्ता छे मार्शल उस्तिनोव मा 16P-1000 वलकन सुपरसोनिक एंटी शेप मिसाईल लागे ली छे ट्विन माउंटेड एक सो त्रीस एमेम नी एके वन थर्टी नी साथे 30 mm नी चो एके 630 क्लोज इन वेपन सिस्टम थी लेस चे आ क्रूजर पर बै आर्बीयू 6000 एंटी सबमरीन मोटार पन लागे ला छे जमा 20, 533 mm नाट टॉर्पीडों छे इटले के रश्याना आ युद्ध जहाज पर इटलो दारों गोळों छे जे गणत्रीनी मिनिटों माँ आखाज यूकरेन ने नेस्त नाबूत करी शके छे बस इटलेज रश्या पर दबान वधर्व माटे भूमध्य सागर्मा अमेरिका, फ्रांस और इटली नी नव से ना एक मोटो युद्ध अभ्यास करी रही छे यूकरेनियन संकट के संदर्म में ये भी इस पस्ट रूट से दिखाई देता है कि ब्लैक सी, सी आफ अजोग और भूमध्य सागर भी अमरीका, नेटो तथा रश्या की नो सेनाओं के लिए युद्ध की अखाड़े बनते जा रहे हैं रश्या ने ब्लैक सी में नेवल ड्रिल को कंड़क्ट करने का प्लांग बनाया है और जिसके की वजह से यूकरेन की जो सदर्न ट्रेट्री है जो इसके जो ट्रेड रूट्स हैं उसमें बाधाएं पैदा हो रही है और इस संदर में यूकरेन ने अपनी चिंता भी जता ही ह अपने जो प्रोटेस्ट को भी दर्च कराया है और वहीं अमरीका तथा नेटो देशों के द्वारा घूमध्य सागर में स्रिया फोजों में और ब्लैक सी में अपनी पोजीशन अफिस्टिंद को मजबूत करने के लिए कवाइदे शुरू कर दी गई हैं यूक्रेन पर हुमलानो प्लान तयार हाल तो अमेरिका आने तैना सहयोगी देश ना नागरी को यूक्रेन छोडवा राजी नथी परन्तु रश्याना राजद्वारी अने दूतावासना कर्मचारियों यूक्रेन छोडवानू चालू करे दिथू छे एक तरफ रश्या अगाउद स्पस्ट करी चुक्यू छे के ते यूक्रेन पर हुमलो नहीं परन्तु बीजी तरफ जे रिते रश्याना राजद्वारी अने दूतावासना कर्मचारियों यूक्रेन थी निकले गया छे ते पर्थी तो एस स्पस्ट छे के रश्या यूक्रेन पर हुमलो करवा माटे कोई तो प्लान बनावीज दिधो छे वेलेंटाइन डे पर हुमलो अमेरिका ये तो पहला थी जिस स्पस्ट करी दिधू छे के रश्याना राश्ट्रपती पुती ने युद्ध करवा माटे नी पोतानी संपोण तैयारियों करी लिधी छे युक्रेन पर हुमलो करवा माटे रश्या हाल मात्र वातावरन साफ्थवानी रह जोई रहू छे अमेरिका ये तो दावो करे लिधो छे के युक्रेन पर मोटो हुमलो करवा माटे रश्या हवे मात्र अमुक डगलाज दूर छे तो रश्यानी सेना 4 फेबरुआरी पची गमे त्यारे जंगनू एलान करी ने यूक्रेन मा घुसन खोरी चालू करे दैशे इसके लिए अपनी पूरी तैयारियां सुनिश्चित करके रखना चाहता है अमेरिका पोजिशन आफ इस्टेंट के साथ ही पूतिन जैसे महत्वाकांची राष्पती से डील करना चाहता है क्योंकि अमेरिका और उसके जो नेटो अलाइज हैं वो इस बात को समझते हैं कि रश्या के महत्वाकांची राष्पती ब्लादेमीर पूतिन से कोई भी निगोशियेशन पोजिशन आफ इस्टेंट के साथ ही सफलता पूरव किया जा सकता है और इसे लिए लगातार अमरीका और नेटो देश अपनी अपनी पोजिशन आफ इस्टेंट को रश्या के विरुद मजबूत दिखाने की कोशिश कर रहे हैं और हर तरीके की स्थिती के लिए अपने आपको त्यार करके रखे हुए हैं हाल तो रश्यानी सेनाए युक्रेनने त्रोण तरफ थी गहरी लिधू छे रश्याना सवालाक थी पण वधारे सैनिक युक्रेननी सरहत पर घात लगावी ने बैठा छे जैने लईने युक्रेनना नागरी को युद्ध फाटे निकलवानी आशंकाव व्यक्त करी रहा छे जो रश्याने युक्रेन वच्चे जंग चालू थाई तो लाखो लोको ना जिव जिव्वानू अनुमान लगावामा आवी रहु छे अमेरिकाना एक एनालिस्ट ग्रूपे युद्धने लई थनारा नर्संहार ना आकडाव रजु कर्या छे जे मुझब जो रश्यान सेना युक्रेन पर कब जो करे छे तो जंग मा रश्याना त्रोण हजार थी दसजार सैनी को ना जिव जई शके छे साथेज युक्रेन ना पांच हजार थी लई पचीस हजार सैनी को शही थई शके छे एक अनुमान प्रमाणे रश्या आने युक्रेन नी जंग मा पचीस हजार थी पचास हजार निर्दोष नागरी को मौत ने भेटी शके छे रश्या आने युक्रेन वच्चेना युद्धनी आशंकाने लई आखी दुनिया खौफ मा छे तो अमेरिका ए महा युद्ध थवानी तारीक पण जाहर करी दिती छे त्यारे जे रिते ब्लैक सी अने मेडी टेरेनियम मा रश्या आने नाटो देशों नी सेना पोत पोताना ताकात्वर साधनों थी तैयारी करी रहा छे ते बढ़ती तो लागे छे जंगरी शदुआत दर्याई मार्गे थी उखाशे स्पेश्यो रिपोर्ट मां समय थे उखे एक विरामनों यूक्रेन ने रश्या वच्चे वधिला तणावने ओचु करवा माटे अमिरीकी राष्ट्रपती जो बाईडन ने पुतिन साथे एक कल्लाक सुधी वाच्चित करी जिनों कोई निशकर्स न निकड़ो त्यारे हवे तो युद्ध शरू थवाने गड़ियो गणावा अने तेवा मां अमेरीका ए थोड़ा दिवस पहला करेला पर्माणु युद्धना अभ्यासने लईने पन चिन्ता छे कारण के जो आ युद्ध मां पर्माणु बॉब फूटिया तो दुनिया फरीथी हिरोशिमा अने नागा साकी जेवा भयावह द्रुश्यो जोशे अमेरीका ए शरू करेलो पर्माणु युद्धनो अभ्यास काला सागर मां रश्यानी मिसाईलो थी हाहकार रश्या आने युक्रेननी सरहदे तोड़ाता युद्धना वादलो थी आखी दुनिया डरेली छे युक्रेनने लई नाटोना देशोय जे प्रकार नी मोर्चा बंदी करी छे ते जोता तो हवे त्रुजा वश्व युद्धनो खत्रो वधी गयो छे युद्धनी तरफ एक डगलू आगल वत्ता रश्या ए सरहत पर जंगी हत्यारों साथे लोही नी सप्लाय पन शरू करे दिदी छे प्यारे थोड़ा दिवस पहला अमेरिका ए पर्मानु बॉंब नाखवानु अभ्यास करी ने आ युद्धमा पर्मानु हुमलाओ थवानी आशंका